को नमस्कार। आज की हमारी कविता ek phool ki chah. यह पूरी कविता छुआछूत की समस्या पर केंद्रित है। कवि कहता है कि एक बड़े स्तर पर फैलने वाली बीमारी बहुत भयानक रूप से फैली हुई थी। उस महामारी ने लोगों के मन में भयानक डर बैठा दिया था। इस कविता का मुख्य पात्र उसकी बेटी है जिसका नाम सुखिया था। उसको बार बार बाहर जाने से वह रोका करता था, लेकिन सुखिया उसकी एक भी नहीं मानती थी और खेलने के लिए बाहर चली जाती थी। जब भी वह बाहर जाते हुए उसे देखता था तो वह बहुत डर जाता था। उसका हृदय डर के मारे कांप उठता था और वह यही सोचता रहता था कि किसी तरह उसकी बेटी उस महामारी के प्रकोप से बच जाए। एक दिन सुखिया के पिता ने देखा कि सुखिया का शरीर बुखार से तप रहा था और उसने अपने पिता से कहा कि वह तो बस देवी माँ के प्रसाद का एक फूल चाहती है ताकि वह ठीक हो जाए। सुखिया के शरीर का हर अंग बहुत कमज़ोर हो चुका था। सुखिया का पिता सुखिया की चिंता में इतना डूबा रहता था कि उसे किसी बात का होश ही नहीं रहता था। जो बच्ची कभी भी एक जगह शांति से नहीं बैठती थी, वही आज इस तरह चुपचाप पड़ी रहती थी। कवि मंदिर का वर्णन करते हुए कहता है कि पहाड़ की चोटी के ऊपर एक विशाल मंदिर था। उस विशाल आंगन में कमल के फूल सूर्य की किरणों की तरह शोभा दे रहे थे, जिस तरह से सूर्य की किरणों में सोने के घड़े चमकते हैं। मंदिर का पूरा आंगन धूप और दीपकों की खुशबू से महक रहा था। मंदिर के अंदर और बाहर ऐसा माहौल लग रहा था जैसे वहाँ कोई त्योहार या उत्सव मनाया जा रहा हो। जब सुखिया का पिता मंदिर गया तो वहाँ मंदिर में भक्तों के झुंड मधुर आवाज में एक सुर में भक्ति के साथ देवी माँ की आराधना कर रहे थे। सुखिया के पिता के मुंह से भी देवी की स्तुति निकल गई। पुजारी ने सुखिया के पिता के हाथों से दीप और फूल लिए और देवी की प्रतिमा को अर्पित कर दिया। फिर जब पुजारी ने उसे दोनों हाथों से प्रसाद भर कर दिया तो एक पल को वह ठिठक सा गया, क्योंकि वह छोटी जाति का था और छोटी जाति के लोगों को मंदिर में नहीं आने दिया जाता था। सुखिया का पिता अपनी कल्पना में ही अपनी बेटी को देवी माँ का प्रसाद दे रहा था, यानी कि वह केवल सोच रहा था कि अपनी बेटी को प्रसाद खिला रहा है। सुखिया का पिता प्रसाद लेकर मंदिर के द्वार पर पहुंचा भी नहीं था कि अचानक किसी ने पीछे से आवाज़ लगाई कि अरे, यह अछूत मंदिर के भीतर कैसे आ गया, इसे पकड़ो, कहीं यह भाग ना जाए। वे कह रहे थे कि सुखिया के पिता ने मंदिर में घुस करके काफ़ी अनर्थ कर दिया है और यह एक बहुत ही बुरी बात है, क्योंकि लंबे समय से मंदिर में पवित्रता बनी हुई थी, उसे इसने अशुद्ध कर दिया है। इस पर सुखिया के पिता ने कहा कि जब माता ने ही सभी मनुष्यों को बनाया है तो मंदिर में आने से मंदिर अशुद्ध कैसे हो सकता है? यदि वे लोग उसकी अशुद्धता को माता की महिमा से भी ऊंचा मानते हैं तो वे माता के ही सामने माता को नीचा दिखा रहे हैं। लेकिन उसकी बातों का किसी पर कोई भी असर नहीं हुआ और इतनी विडंबना से उन्होंने उसे घेर लिया और उस पर लात घूंसों की बरसात करके उसे नीचे गिरा दिया। लोग उसे न्यायालय ले गए। न्यायालय क्या होता है? कोर्ट होता है, वहाँ ले गए और उसे सात दिन की जेल की सज़ा सुनाई गई। जेल के वे सात दिन सुखिया के पिता को ऐसे लग रहे थे जैसे कई सदियाँ बीत गई हों। उसकी आंखें बिना रुके बरसने के बाद भी बिल्कुल भी नहीं सूखी थी। लगातार वह रो रहा था। जब सुखिया का पिता जेल से छूटा तो उसके पैर उसके घर की ओर नहीं उठ रहे थे। सुखिया के पिता को घर पहुंचने पर जब सुखिया कहीं नहीं मिली तब उसे सुखिया की मौत का पता चला और वह अपनी बच्ची को देखने के लिए सीधा दौड़ता हुआ शमशान पहुंचा, जहां उसके रिश्तेदारों ने पहले ही उसकी बच्ची का अंतिम संस्कार कर दिया था। अपनी बेटी की बुझी हुई चिता देखकर उसका कलेजा जल उठा। उसकी सुंदर फूल सी कोमल बच्ची अब राख के ढेर में बदल चुकी थी। आपके छुआछूत पर क्या विचार हैं? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर भी करना। Thank you for watching.